नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं जन्हित आवाज और मैं हूँ राशित कुरोनकाल जब से शुरू हुआ है तब से पूरी दुनिया एक अलगी दौर से गुजर रही है किसी भी देश के लोग हों सब अपनी आर्थिक इस्थिती को सुधारने में लगे हुए हैं एक तरफ जहां रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है तो वहीं दूसरी ओर श्री लंका बरबादी की कगार पर पहुँच के रहा है श्री लंका के पी-एम महिंदा राजपक्षे के आवाज को गुसाए लोगों ने आग लगा दी हमला किया तो वहीं कहा जा रहा है कि राजपक्षे वहाँ से भाग कर भारत आ गई है लेकिन भारत का कहना है कि ये खबर फर्जी है श्री लंका से कोई भी भारत नहीं आया है तो वहीं दूसरी ओर महिंदा राजपक्षे के बेटे नमल ने मीडियास से बात करते वे कहा है कि ऐसी अब वाहें फैल रही है कि उनके पिता महिंदा राजपक्षे देश छोड़कर फरार हो गए है भाग गए है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है हम कहीं भी नहीं जाने वाले देश छोड़कर तो बिल्कुल भी नहीं लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि श्री लंका के हालात आज ऐसे हैं जिसे आप देख नहीं पाएंगे महा के लोग भुक मरी की कंगार पर है महंगाई अपनी चरम सीमा पर है पुरे श्री लंका में हिंसा मची हुई है हालात बेकाबू है जनता सडकों पर है हर चीज महंगी हो रही है महंगाई बढ़ रही है मारा मारी मच रही है और लोग मर रही है चलिए के करके मैं आपको बता दाओं कि आखिर वहां के हालात क्या है श्री लंका में इंधन की भारी कमी हो गई है पेट्रोलियम प्रोडक्स की कमी होने से सरकारी काम भी रुग गए है लोग नीजी वहनों का इस्तमाल नहीं कर पा रहे क्योंकि इंधन तेल ना होने से कई पेट्रोल पंप ही मंद हो गए है जहां तेल मिल रहा है वहां सैना की मौजूदगी कड़ी कर दी गई है कि महाँ पर अभविस्था पैदा ना हो महाँ पर हालात न बिकड़े पेट्रोल पंपर कई कई प्लिस वाले खड़े है हाली में श्री लंका में टेल की लंबी लाइन में खड़े दो लोगों की भी जान चली गई जिसके बाद सरकार ने ये फैसला लिया है तेल लेने के लिए लोगों को लाइन में खड़ा होना पड़ रहा है श्रिलंका के बिजली घरों को भी परियापत इंधन नहीं मिल पा रहा श्रिलंका के लोगों को लगबग 13 घंटे इस वक्त अंधेरे में गुजारने पड़ रहे हैं इंधन की कमी से कई बिजली घर तक बंद हो गए हैं देश में जरूरी सेवाएं जैसे दवाईयां हैं मेडिकल हैं ऐसे समानों की भारी किल्लत देखने को मिल रही है जिसे देखते हुए कई अस्पतालों ने सरजरी करनी भी रोग दी है और इस कारण श्री लंका में बीमार लोगों के जान जाने का खत्रा और पैदा हो गया है जब उन्हें सरजरी नहीं मिलेगी जब उन्हें परियाब तिलाज ही नहीं मिलेगा तो ऐसे में उन मरीजों का क्या हाल होगा बतादें कि श्रेलंका में सरूरी सामानों की भारी कमी हो गई है एक किलो चावल के लिए लोगों को पात सौ श्रेलंकाई रुपे देने पड़ रहे हैं और चीनी की भी यही हालत है फल, सबजियां, दूद ये सब ऐसे खाने पीने की जो भी चीज़े हैं वो सब आम जनता की पहुंच से बहुत दूर होती होई दिखाई दे रही है सबजियों की कीमत हजारों रुपे तक पहुंच गई है ब्रेड इतने महंगे हो गई हैं कि गरीब लोग उने खरीद नहीं पा रहे ऐसे में लोग भूके रहने को मजबूर हैं और वो पाई पाई को महोताज हो गई है श्री लंका के कई लोग देश छोड़कर पड़ावसी देश आ रहे हैं गंभीर खादान संकट के लिए लोगों का कहना है कि सरकार की खराब नीती इसके लिए जिम्मेदार है कहा जारा है कि अप्रेल 2021 में श्री लंका की सरकार ने देश की जैवी खेती को बड़ावा देने के लिए रसाइनिक उर्वरों को और किट नाशकों के आयात पर पून तरीके से बहन लगा दिया था किर्शी में अचानक हुए इस बदलाव से उत्पादन बिल्कुल कम हो गया तो अब सवाल यह उड़ता है कि श्री लंका सभी जरूरी समानों को आयात आखिर क्यों नहीं कर रहा क्योंकि श्री लंका का विदेशी मुद्रा भंडार खाली हो चुका है उस पर भारी कर्जा हो चुका है चीन जापान भारत जैसों के करज में श्री लंका इस वक्त डूबा हुआ है श्री लंका का विदेशी मुद्रा बंडार जनवरी से 70% तक गिर चुका है और इसी वज़ा से वहां आयात रुका हुआ है क्योंकि वो भार देशों से चीजें नहीं खरीद पा रहा है क्योंकि उ सरकार ने अपनी विदेशी करज की अर्बो रुपे के किस चुकाने के लिए सभी जरूरी समानों के आयात पर बेन लगा दिया था अब भी श्री लंका पर कई देशों सहीत अंतरास्ट्य मुद्रा कोश्का भारी करज है लेकिन वो करजों के किस तक नहीं भर पा रहा है ब लोग दाने दाने के लिए मजबूर हैं खाने पीने के लिए बेबस हुए पड़े हैं पैसा नहीं है सडकों पर मारे मारे फिर रहे हैं आदे पेट रहने को मजबूर हैं कभी रोटी मिल गई तो कभी नहीं मिली श्री लंका कि ये जो हालत है वो कोरोना काल के मद्दे नज दिया है लोगों का रोजगार चिलन गया है और वहां पर लोग किस तरह से सड़कों पर मजबूर है और ये देखने वाली बात होगे कि वहां पर हालात कब सामानने होंगे क्या कोई देश श्री लंका को योगदान करेगा उनकी मदद करेगा क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वहां के लोगों की जो आज इस्थिती है जो हालात है वो और बिगड़ जाएंगे और वहां पर अभी लोगों की इन्तिजार में जाने शुरु हुई है क्योंकि तेल की लाइन में खड़े हुए दो लोगों की जान जा चुकी है अगर ऐसा ही हाल रहा तो वहां वो दि कुल पताएंगे